तो फाइनली बहुत ही लंबे समय के बाद यूएसए ने एक प्रॉपर पॉलिसी डॉक्यूमेंट दुनिया के सामने रखा है indo pacific strategy को लेकर, और इस डॉक्यूमेंट में इन्होंने स्पेशली ये बात ऐड करी है कि हम लोग मानते हैं कि साउथ एशिया रीजन में इंडिया लीडर है, इंडिया को ही फॉलो करना चाहिए बाकी सब देशों को। नाउ यहाँ पर आप देख पाएंगे, इस पे आर्टिकल आपको मिलेगा, Biden team unveils Indo Pacific plan to counter China's clout. Indo Pacific चाहे ऑफिशियली ये ना कहे कि चाइना को काउंटर करने के लिए है, indo pacific का जो रीजन ये बताते हैं बहुत कुछ है कि हम चाहते हैं कि indo pacific सेफ रहे, सिक्योर रहे, मगर इनफॉर्मली आप कह लीजिए indo pacific चाइना को काउंटर करने के लिए ही बना है। अब रिसेंटली जो डॉक्यूमेंट इस पर रिलीज हुआ है, जो बाय the way आप सर्च कर सकते हैं, आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। सिंपली आपको टाइप करना है Indo Pacific strategy of the United States. February 2022 में ये डॉक्यूमेंट रिलीज हुआ और यहाँ पर ओपनली आप देखोगे यूएस कहता है कि हम लोग रिकॉग्नाइज करते हैं कि इंडिया एक लाइक माइंडेड पार्टनर है, मतलब कि डेमोक्रेसी, लिबर्टी को पसंद करने वाला कंट्री है और लीडर है साउथ एशिया का और इंडियन ओशन का। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यूएस क्लियरली ये कह रहा है कि इंडियन ओशन में जो डोमिनेंट फोर्स होगी वो इंडिया ही रहने वाली है और इंडिया का जो राइज है इन the future उसको यूएस सपोर्ट करने वाला है, इकोनॉमिक राइज, मिलिट्री राइज। क्योंकि देखिए जो ये indo pacific strategy है इसमें जो स्कीम्स यूएस लॉन्च करेगा या फिर यूएस के कई जो छोटे स्टेप्स होंगे वो नहीं लिखे। ये यूएस का ग्रैंड प्लान है, इनकी ग्रैंड विजन है, उसमें ये लोग ओपनली कह रहे हैं कि भारत का राइज हमारे नेशनल इंटरेस्ट में है, इंडिया स्ट्रांग रहेगा तो indo pacific अपने आप बैलेंस्ड रहने वाला है। नाउ ये स्टेटमेंट ऑब्वियसली पाकिस्तान में कई लोगों को पसंद आई नहीं है। पाकिस्तान का आप देख लीजिए एग्जिस्टेंस ही इस बात को लेकर है कि कैसे भी करके इंडिया की डोमिनेंस साउथ एशिया में रोक कर रखे, चाहे वो कश्मीर का जरिया हो, टेररिज्म हो, न्यूक्लियर थ्रेट्स हो। मगर यूएस की इस स्टेटमेंट से ये बात क्लियर हो जाती है कि पाकिस्तान चाहे अपनी तरफ से जो भी कर ले, चाइना जितना भी इनको सपोर्ट कर ले, इंडिया को ओवरऑल कंप्लीट सपोर्ट है यूएस समेत बाकी क्वाड कंट्रीज की भी in becoming the leader of South Asia. अब यहाँ पर आप एक क्वेश्चन पूछेंगे, मगर सर कुछ ही घंटों पहले आपने वीडियो डाली थी एक कि यूएसए ने प्रेशर डाला इंडिया पर हिजाब के इशू को लेकर। एक तरफ यूएस कहता है कि हम लीडर हैं यहाँ पर, अ, साउथ एशिया में, दूसरी तरफ ये लोग प्रेशर डालते हैं हम पर। देखिए यूएस की तरफ से ऐसी बातें आएंगी, डेमोक्रेसी को लेकर इंडिया में कुछ प्रोटेस्ट हो गया उसको लेकर इनके, अ, सर्टन सेक्शन इनकी गवर्नमेंट में वहां से ऐसी बातें आएंगी और इंडिया का जवाब भी इसको लेकर आएगा। फॉर एग्जाम्पल जब यूएस ने स्टेटमेंट दी इंडिया के हिजाब कंट्रोवर्सी को लेकर, इंडिया ने सीधा सीधा एक बात बोली कि जो मोटिवेटेड कमेंट्स हैं हमारे इंटरनल इश्यूज पर हम ये welcome नहीं करते, मतलब कि अर्थात अपना ओपिनियन अपने पास रखिए, हमने आपसे नहीं पूछा कि आप क्या सोचते हैं इस इशू के बारे में। तो यहाँ पर देखिए इंडिया और यूएस एक दूसरे को फ्रैंकली जवाब देंगे, मगर इसका impact military cooperation, strategic cooperation में आपको नहीं दिखने वाला। नाउ इस पूरे indo pacific के डॉक्यूमेंट को आप अगर देखें तो इसमें इंडिया के लिए ऑब्वियसली तारीफें तो बहुत सारी है ही, मगर एक वार्निंग भी है। वार्निंग ये है कि इंडिया आज के समय एक बहुत ही बड़ा चैलेंज फेस कर रहा है चाइना के अग्रेशन का। और यूएस यहाँ पर यह भी ऐड करता है कि यूएस एक स्ट्रैटेजी के तहत ओपनली कह रहा है कि यूएस कंप्लीटली सपोर्ट करेगा इंडिया का चाइना के अग्रेशन को काउंटर करने के लिए। तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को और भी यहाँ पर क्या क्या बातें लिखी हैं। भाई the way आप पूरी रिपोर्ट पढ़ोगे indo pacific की, उसमें इंडिया को ओवरऑल सबसे ज़्यादा बार मेंशन किया गया है। ऑस्ट्रेलिया, जापान, कोई भी देश इतना मेंशन नहीं है जितना इंडिया को मेंशन किया गया है। तो आप कह लीजिए यूएसए की जो indo pacific strategy है उसका सेंट्रल जो मेन पिलर है वो है इंडिया। नाउ आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि क्वाड ग्रुप जब इनिशियली फॉर्म हुआ था 2007 के आसपास, उसके बाद किस कंट्री ने क्वाड ग्रुप से पुल आउट कर लिया था कुछ समय के लिए, जिसकी वजह से क्वाड आप कह सकते हैं कुछ हद तक डेड सा भी हो गया था। यहाँ पे आपकी ऑप्शन है Japan, India, USA, Australia. Comment section में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। ओके, पहली बात तो indo pacific अपने आप में एक ज्योग्राफिक रीजन है। पहले इसको यूएस कहता रहा एशिया पैसिफिक, अब इसमें इंडियन ओशन का एक बहुत ही बड़ा हिस्सा ऐड करके यूएस इसको कहता है indo pacific. अब ये रीजन आपने डिक्लेयर कर दिया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि इस रीजन में आपकी स्ट्रेटजी क्या होगी। उस स्ट्रेटजी को यूएस ने डिस्क्राइब किया है indo pacific strategy के डॉक्यूमेंट में। इसमें बहुत सी बातें लिखी है कि जापान के साथ मिलकर ये क्या करेंगे, आसियान के साथ मिलकर इनके क्या प्लान्स हैं, बाकी और कंट्रीज को ये कैसे देखते हैं। और इन्होंने सब कंट्रीज में से मैं कहूँगा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है इंडिया को। ये कहा है कि मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से हम इंडिया के साथ कोऑपरेट कर ही रहे हैं, उसके अलावा health, space, cyber space, technology cooperation, various aspect में यूएस और इंडिया अपनी जो पार्टनरशिप है इन द फ्यूचर बिल्ड भी करेंगे। और मैं आपको ये बता दूं, बहुत ही जल्द यूएस और इंडिया की जो पहली सैटेलाइट है कंबाइंड जॉइंट सैटेलाइट निसार, ये भी लॉन्च होने वाली है। अपने आप में एक बहुत ही बड़ी उपलब्धि होगी और इन द फ्यूचर डेफिनेटली आपको इन सब सेक्टर्स में भी इंडिया और यूएसए की कोऑपरेशन देखने को मिलेगी। इसके आगे यूएस ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात ये लिखी है कि रिसेंटली इंडिया ने जो चैलेंजेस फेस किए हैं चाइना के, अब देखिए हमें ये बात एक्सेप्ट करनी होगी कि 2000 मैं कहूँगा 5 से लेकर 2000 इवन 17 के आसपास तक इंडिया में हम लोग अनसर्टन थे चाइना के राइज को लेकर। हमें कुछ हद तक ये भी कंसर्न थी कि चाइना कितना ग्रो कर चुका है, कितना एडवांस कर चुका है, अगर कल कोई इंडिया के अगेंस्ट हो गए तो क्या हम यहाँ पे चाइना को रोक पाएंगे। तो कुछ यहाँ पर डाउट्स थे, मगर आप सब लोग ये बात देख चुके हैं कि डोकलाम से लेकर गलवान वैली से लेकर 2022 आ गया, चाइना को झेलने के लिए India is more than capable और उल्टा चाइना को हम ठीक ठाक जवाब भी दे सकते हैं जब टाइम आएगा। एक चाइना का आप कह लीजिए जो एक एक इमेज थी कि एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सुपर पावर है और आ, कोई कंट्री इनके सामने टिकेगा नहीं, इंडिया ने उस इमेज को काफ़ी नुकसान पहुंचाया है। और ये बात यूएस ने अपनी रिपोर्ट में भी लिखी है कि चाइना के अग्रेशन से हुआ क्या है कि एक गैल्वनाइजिंग इंपैक्ट आया इंडिया पे। गैल्वनाइजिंग का मतलब ये होता है कि जब एक आदमी सडनली एनर्जाइज्ड होकर, चार्ज अप होकर एक्शन लेता है। अब फॉर एग्जांपल इंडिया ने जो गैल्वनाइज्ड इंपैक्ट का उदाहरण दिया है वो आपको दिखेगा बॉर्डर रोड इंफ्रास्ट्रक्चर में। इंडिया ने जिस टाइप का इंफ्रास्ट्रक्चर चाइना के आसपास बना दिया, सड़कें बना दी है, चाइना को प्रॉपरली पता है कि इंडिया से वॉर कभी भी आसान नहीं होने वाली। उल्टा अगर इनको दोनों साइड से प्रेशर आता है, ईस्ट और वेस्ट दोनों साइड से, तो एक बार को हो सकता है कि इंडिया का जो यहाँ पर सेक्टर है ये इनका कोलैप्स ही कर जाए। और रिसेंटली हमारे पीएम ने ये बात पार्लियामेंट में कही भी है कि बॉर्डर पे सड़कें जो हमने बनाई हैं, it has been a game changing move for India.
UPA के समय बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर, किसी भी देश की रक्षा के लिए बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत महत्व रखता है, लेकिन उसके प्रति इतनी उदासीनता की गई, इतनी लापरवाहियां की गई है। देश के अंदर उन विषयों की हम पब्लिकली चर्चा कर नहीं सकते क्योंकि देश के सिक्योरिटी की दृष्टि से अच्छा नहीं है, लेकिन ये चिंता का विषय है कि हमने, क्योंकि वहां लोग नहीं है, वोट नहीं है, जरूरत नहीं लगी, फौजी आदमी जब जाएगा जाएगा, देखा जाएगा क्या होने वाला है, इसी सोच का परिणाम था। और इतना ही नहीं, एक बार तो एक रक्षा मंत्री ने पार्लियामेंट में कह दिया था कि हम इसलिए इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं करते हैं बॉर्डर पे ताकि कहीं दुश्मन देश उस इंफ्रास्ट्रक्चर का उपयोग न कर ले। कमाल के हो भाई। इस सोच, इसको बदल करके हमने आज करीब करीब जो अपेक्षाएं और आयोजन था उसका एक बहुत एक हिस्सा बॉर्डर के ऊपर इंफ्रास्ट्रक्चर की दिशा में हमने पूर्ण किया है।
तो ये बात देखिए एक डॉक्यूमेंटेड फैक्ट है कि इंडिया ने पिछले कुछ ही सालों में रैपिड प्रोग्रेस करी है बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर। नहीं तो इससे पहले यूएस को भी कुछ खास उम्मीद थी नहीं इंडिया से, क्योंकि इंडिया की बॉर्डर बहुत वीक थी compare to the border side that China had. उसके अलावा कई और एस्पेक्ट है वहां पे हम पहले मानते थे कि इंडिया एक्शन नहीं लेगा। फॉर एग्जाम्पल ओलंपिक्स का बॉयकॉट, ओलंपिक्स का बॉयकॉट हमने किया, डिप्लोमेटिक बॉयकॉट इंडिया ने किया, उल्टा जो उनकी ओपनिंग और क्लोजिंग सेरेमनी है वो भी दूरदर्शन पर टेलीकास्ट नहीं होगी। फिर क्वाड के साथ एंगेजमेंट करना, वहां पर भी एक बार को इंडिया में कुछ झिझक थी, थोड़ा बहुत हम सोच रहे थे कि इससे रीजन में चाइना बुरा ना मान जाए, मगर आज के समय हम लोग प्रॉपर तरीके से क्वाड में भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और रिसेंटली तो देखिए बहुत ही एक इंटरेस्टिंग सीन देखने को मिला, जब डॉक्टर एस जयशंकर इंडिया के विदेश मंत्री ऑस्ट्रेलिया में गए क्वाड के विदेश मंत्रियों की मीटिंग के लिए। उस मीटिंग में रिपोर्टर ने इनसे सवाल पूछा कि देखिए जब भी क्वाड कंट्रीज की मीटिंग होती है चाइना आलोचना करता है। जयशंकर जी ने बहुत अच्छा जवाब दिया। अब देखिए हर बार आलोचना करता है, उन्होंने यहाँ पर लिटरली ये कह दिया कि जी हाँ बिल्कुल, जब भी क्वाड कंट्रीज मिलते हैं कहीं पर भी चाइना की आलोचना आती है। हमने ये बात मान ली है कि ठीक है ये लोग आलोचना करेंगे, मगर चाइना की आलोचना करने से क्वाड की स्ट्रेंथ पर कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पे मैं चाहता हूँ उनकी जो स्टेटमेंट है ये आप सुने।
Lot of, uh, uh, I mean, very frankly, what you told me was the reaction was something which was asked of us yesterday because the Chinese have been taking uh, that line for some time. And I think all four of us yesterday, the two of us and uh, Blinken and Hayashi as well, made that point that we are here to do positive things, we are here to contribute to the peace, prosperity, stability of the region. Uh, and uh, so uh, I, I think uh, our record and our uh, actions and our uh, stance is, is fairly clear. And by criticizing it repeatedly, it doesn't make us less credible.
तो बहुत अच्छा जवाब दिया यहाँ पर हमारे विदेश मंत्री ने कि चाइना की आलोचना से इतना फर्क पड़ता नहीं है, क्वाड अपना काम करता रहेगा। उसके अलावा इन्होंने यहाँ पर यही बात बोली है कि इंडिया चाइना की जो टेंशन है ये लेजिटिमेट एक कंसर्न होना चाहिए फॉर the international community, क्योंकि चाइना एक बड़ा देश है और रिसेंटली चाइना ने एक रिटर्न डॉक्यूमेंट पे किए गए वादे को तोड़ा है। वादा ये था कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर वॉयलेंस नहीं होगा, गोलियाँ नहीं चलाई जाएँगी। चाइना ने वॉयलेंस किया, चाइना ने गोलियाँ चलाई हैं, इंडिया ने उसका खैर जवाब भी दिया, मगर इनिशियली चाइना ने अपना जो यहाँ पर वादा था, जो एक रिटर्न इनका एक प्रॉमिस था, ये तोड़ा है। और जब एक कंट्री लिखित रूप में जो प्रॉमिसेस तोड़ता है तो क्लियरली वो कंट्री एक इतना ट्रस्टवर्दी कंट्री है नहीं, कल को वो कंट्री पावर के लिए कुछ भी कर सकता है। तो इंडिया ने प्रॉपरली चाइना को यहाँ पर टारगेट किया है। इंडिया ओपनली ये भी कह चुका है कि चाइना आज के समय इंडिया के लिए सबसे बड़ा एक्सटर्नल थ्रेट है। तो बिल्कुल यूएस की रिपोर्ट में जो यहाँ पर बातें लिखी हैं ये अपनी जगह ठीक है, मगर दूसरी तरफ आप अगर देखें तो इंडिया भी आज के समय प्रॉपरली चाइना को काउंटर कर रहा है, डिप्लोमेटिकली भी और मिलिटरीली भी। ना वापस आते हैं हमने एमसीक्यू की तरफ कि which country withdrew from Quad at one point taking it into secession. देखिए वो कौन सा देश था जिसने एक बार को क्वाड से क्विट कर दिया था, जिसकी वजह से क्वाड काफी हद तक डॉर्मेंट स्टेट में चला गया था। तो सही उत्तर इसका है डी, ऑस्ट्रेलिया। केविन रड का टाइम था और ऑस्ट्रेलिया ने उस टाइम 2008 के आसपास पुल आउट कर लिया था फ्रॉम द क्वाड. रीजन ये था कि चाइना का जो प्रेशर था उसके सामने ऑस्ट्रेलिया उस टाइम झुक गया था। अब उस समय से लेकर अब तक आप अगर कंपेयर करोगे तो ना सिर्फ इंडिया, बाकी जो कंट्रीज हैं वो भी काफ़ी मैच्योर हुई हैं, उनको भी ये बात समझ आ चुकी है कि चाइना के सामने झुकना एक ऑप्शन है नहीं, चाइना को प्रॉपर रेजिस्टेंस ही देनी होगी अगर indo pacific में एक प्रॉपर इक्विलिब्रियम मेंटेन करके रखना है। हाँ, फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि unacademy का एक बहुत ही स्पेशल ऑफर रिसेंटली स्टार्ट हुआ है, जिसके अंडर आपको सीधा फ्लैट 4500 रुपीस का डिस्काउंट मिलता है ऑन upsc कॉम्बो सब्सक्रिप्शन। उसके ऊपर एडिशनल 10% डिस्काउंट आपको और मिलेगा और जो हमारी टेस्ट सीरीज unacademy की ये भी आपको फ्री मिलेगी अगर आप एक साल या एक साल से ऊपर का कोर्स परचेज करते हैं। तो सिंपली यहाँ पे कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक upsc सीएससी प्लस, इस लिंक पे क्लिक करो और यहाँ पे ये जो कॉम्बो कोर्स है ये आप कर पाएंगे परचेज, जिसके अंदर आप UPSC prelims, मेंस, ऑप्शनल तीनों की तैयारी कर सकते हैं। अगर मान लीजिए अभी आपके पास टाइम है 2-3 साल का, आराम से आप प्रिपेयर करना चाहते हैं, तो जो 24 मंथ का कोर्स है ये भी आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो यहाँ पर प्राइसेस लिखे हैं पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करो P D ten and the prices will start falling. So काफ़ी अच्छा भी डिस्काउंट चल रहा है। If you want to buy these courses now is a great time to buy them. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.